देखो, सबसे पहले भर्ती की बात किया जाए तो एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर भर्ती रेलवे ग्रुप डी में आया था। रेलवे ने पिछले साल दिसंबर में कहा था कि ग्रुप डी की लेवल वन की परीक्षा 15 अप्रैल से जून 2021 के बीच लिया जाएगा, आयोजित की जाएगी। लेकिन अप्रैल तो ख़त्म हो गया, अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आया, कोई भी अपडेट नहीं आया, जिसका कारण जो है बताया गया है कि कोरोना का सेकेंड लेवल। अब देखो, सेवन्थ फ़ेज़ का शेड्यूल भी अभी जारी नहीं किया गया है और सिक्स्थ फ़ेज़ का जो एग्ज़ाम है वो पता है कि 8 अप्रैल 2021 को जो है ख़त्म हो गया था। एनटीपीसी की परीक्षा खत्म होगी तब जाके ग्रुप डी का एग्ज़ाम शुरू होगा। कोरोना की दूसरी लहर के बाद क्या हुआ, कई सारे परीक्षा स्थगित किया गया, जिसके कारण हालात ठीक होने पर शेड्यूल जारी किया जाएगा। तो देखो, अभी यही आया था अखबार में कि जैसे ही हालात ठीक होती है इसके बाद जो है शेड्यूल जारी किया जाएगा, यानी कि इसके बाद हम ईमेल पे भी चर्चा करेंगे। इसके बाद देखो एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि सेवन्थ फ़ेज़ अथी सातवें वेतन स्केल के हिसाब से जो है आप लोगों को वेतन दिया जाएगा, जो लोग भी पास करेगा उसको। इसके बाद इन भर्ती में जनरल में जो लोग भी ईडब्ल्यूएस के अंतर्गत आते हैं इसको ईडब्ल्यूएस का फायदा मिलेगा, 10% आरक्षण वाला जो था जनरल के लिए ये मिलेगा। इसके बाद रिजल्ट में चयन की बात की जाए तो तीन गुना ज़्यादा रिजल्ट दिया जाएगा, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात ये निकल के आया कि कोरोना की जैसे ये लहर ख़त्म होती है इसके बाद जो है एग्ज़ाम लिया जाएगा और पहले जो है सेवन्थ फेज का एग्ज़ाम लिया जाएगा, इसके बाद जो है सिक्स्थ फेज का। तो देखो अभी जून तो ख़त्म नहीं हुआ है, तो मुझे उम्मीद है कि जुलाई में जो है आपका एग्ज़ाम जो है हो जाना चाहिए। तो अब चलिए चलते हैं हम लोग ईमेल पे, ईमेल का क्या रिप्लाई आया है तो ईमेल पे भी चर्चा करेंगे। ये तो अखबार में आया हुआ था, इसका स्रोत मैंने लिख दिया आप लोग, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये अखबार में कहा गया है। अब देखो ईमेल, एक स्टूडेंट ने RRC GROUP-D को मेल किया था एग्जाम डेट के बारे में, तो इधर से रिप्लाई आया है कि एग्जाम का सब कुछ रेलवे के अंदर में तैयार हो गया, एग्जाम लेने के लिए बोर्ड जो है पूरी तरीके से तैयार है, लेकिन बीच में कोरोना आ गया, पूरी तरीके से तैयारी में था। जैसे ही कोरोना एक ख़त्म होता है, सेकेंड वेव जैसे ही ये हालात थोड़ी सी ठीक होगी, तुरंत आपका एग्जाम लिया जाएगा। तो आप लोगों के पास देखो ज़्यादा समय नहीं है, आप लोग याद रखना एग्जाम जुलाई में आपका स्टार्ट हो जाना चाहिए, जहाँ तक काफ़ी हद तक उम्मीद है कि जुलाई तक स्थिति भी सही हो जाएगी, क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वैक्सीन लेना शुरू कर दिया है और जल्द ही वैक्सीनेशन की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इसके बाद जो है फिर से सही हो जाएगा स्थिति। अभी आप लोग 15 से 20 दिन अभी और अपने घर पे बने रहे और जल्द ये हालात ठीक होने वाली है और आपका एग्जाम भी होगा। तो इसलिए आप लोग देखो क्या करो, मैं इसके लिए इसीलिए इस बार भी वीडियो बनाया हूँ, कुछ अपडेट मुझे मिला था और ईमेल के बारे में जानकारी मिला था। और इसके बाद एक और पॉइंट है कि कल एक वीडियो बनाया था, बहुत सारे मैसेज आ रहे थे टेलीग्राम ग्रुप पे आ रहे थे, सर एग्जाम डेट क्या होगा, कब, बहुत सारे लोग परेशान हैं। देखो तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, आप सब लोगों को हताश निराश परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। एग्जाम आपका जुलाई में होने की पूरी हद तक संभावना है, आपके पास बहुत कम समय है। देखो जुलाई क्या जून में भी हो सकता है, ठीक है ना, जून में भी शेड्यूल जारी किया जा सकता है सिक्स्थ फेज का। इसके बाद तुरंत ये स्टार्ट हो जाएगा। सिक्स्थ फेज में जो है पाँच से छः लाख ही बच्चा बचा हुआ है, ज़्यादा लोग सिक्स्थ फेज में नहीं है, तो सेवन्थ फेज के लिए ज़्यादा समय नहीं है। तो आप सब लोगों के पास मैं यही बताना चाहूँगा कि ज़्यादा अपना समय बर्बाद ना करें। ये मत सोचे कि अभी तो कोरोना चल रहा है, लॉकडाउन चलेगा, बहुत ज़्यादा ये होगा वो होगा, एग्ज़ाम फिर होगा नहीं होगा। देखो एग्ज़ाम होगा, क्योंकि ये एग्ज़ाम जो था पिछला बार उन्नीस में ही होना था, कोरोना के कारण धीरे धीरे बढ़ता गया और फिर एनटीपीसी लंबा खिंच गया, तो इसलिए इस बार देर नहीं होगा। आप लोग बस तैयारी जारी रखें। तो इम्पोर्टेंट पॉइंट कि साइंस जो है आप लोग प्लीज़ हमारे चैनल पर जो चल रही है इसको देखना है, और यदि नया है तो प्लीज़ चैनल के साथ सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि इस तरह की जो भी मैं सूचना आप लोगों को दूंगा तो कम से कम पता चल पाएगा। इसलिए जो लोग भी नए लोग हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बाकी आप सब लोग साइंस वाली क्लास भी देखना, और धन्यवाद।